तो welcome back to my YouTube channel and आज की वीडियो भी एंड तक जरूर से देखना एंड 50 के सब्सक्राइबर्स के बहुत ही ज़्यादा क्लोज है तो जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो सबसे फर्स्ट अपडेट निकल कर आती है वो निकल कर आती है global esports को लेके। तो आप लोगों को भी पता ही होगा लास्ट चांस क्वालिफायर्स हो रहे थे, उनका जो डे वन का रिजल्ट है वो आप लोगों को स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा। एंड इसके बाद जो soul रेगल टॉस है उन्होंने एक पोस्ट किया था अपने इंस्टाग्राम पे जिसमें एकदम क्लियर हो गया है कि वो जो उनके साथ खेल रहे हैं ओल्ड प्लेयर वो अल्ट्रॉनी है। तो वो वाली क्लिप आप लोग देख सकते हैं, जैसा मैंने आप लोगों को बताया था वैसा ही कंफर्म हुआ है। एंड जो gill की कंफर्मेशन आ रही थी एंड बहुत सारी लीक्स वगैरह निकल रही थी वो बिल्कुल भी नहीं है। तो नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है वो निकल कर आती है अल्फा क्लैशर को लेके। जो अल्फा क्लैशर है उन्होंने अपनी स्ट्रीम पे एक्सप्लेन किया था कि जो ई स्पोर्ट्स प्लेयर है जिनको हेट वगैरह मिलती है उनको कैसे वो चीज़ अफेक्ट करती है। तो वो वाली क्लिप आप लोग देख सकते हैं।
जो भी फ़िलहाल देखो हमारे ई स्पोर्ट्स में तो चलो ई स्पोर्ट स्ट्रीमिंग स्ट्रीमिंग वगैरह में तो इतना हेट नहीं है टू बी ऑनेस्ट बट जो ये टी वन प्लेयर्स हेट झेलते हैं डैम these guys सच में। लाइक जनता माँगता है कि लाइक एवरी सिंगल टाइम ये लोग चार चार किल निकाले चार चार चिकन निकाले, हर एक मैच चिकन निकाले। समझता हूँ, हम सभी के एक्सपेक्टेशंस हैं, सभी टीम से बट इसका मतलब ये तो नहीं ना कि गांड खा जाओ सामने वाले बंदो इंसान की, है ना? लाइक सॉरी वो थोड़ा वो इस लैंग्वेज में बात कर रहा हूँ बट समझ रहे हो? ज़रूरी तो नहीं है ना कि सामने वाले का पूरा जीना हराम कर दो। लिटरली सभी देखता हूँ मैं यार सभी स्पोर्ट्स प्लेयर्स देख तुम लोग को I don't think दिखता है नहीं दिखता बट ये जो इतना परफॉर्मेंस नहीं हो रहा है इतना इतने बड़ी बड़ी लाइनअप्स का ठीक है कोई बात नहीं डाउन सब गिरते हैं सब उठते हैं सब होता है ये लाइफ है यही लाइफ है सब सिर्फ ऊपर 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 जाते जाएंगे तो फिर होगा ही नहीं पहली बात तो ये होता ही नहीं सिर्फ ऊपर जाते ही नहीं कभी भी कोई इधर ऐसे ये रोलर कोस्टर ही चलता है। तो उनका भी मेंटल स्ट्रेस तुम सोच सकते हो कि किस लेवल का है लाइक लाखों लोग उनसे एक्सपेक्ट करते हैं हर रोज चिकन डिनर्स लाख तुम लोग को पता है मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। लाखों लोग एक्सपेक्ट किन की बात कर रहा हूँ I mean लाखों लोग एक्सपेक्ट करते हैं बट कभी ये सोचा है कि अगर वो लोग नहीं कर पा रहे तो नहीं कर पा रहे कोई नहीं कर पा रहे भाई है जिंदगी में तकलीफ है कोई कुछ होगा उनको या फिर कुछ कुछ भी होगा या फिर हंड्रेड परसेंट ट्राई करें फिर भी नहीं हो रहा भाई क्या करें। होता है ना कभी कभी अपनी आप आप I guess आप जितने भी हो चैट में मोस्टली अठारह बीस साल के ऊपर होंगे कभी कभी ऐसा होता है कि पढ़ रहा हूँ मैं चार आठ घंटे पढ़ रहा हूँ नहीं हो रहा नहीं हो रहा रिजल्ट नहीं आ रहा क्या करूँ क्या करूँ मैं नहीं कर रहा प्रैक्टिस भी कर रहा हूँ सब कर रहा हूँ चार चार छः छः घंटे बुक्स पढ़ रहा हूँ रट्टा मार रहा हूँ सब कर रहा हूँ नहीं हो रहा क्या करें। तो हो सकता है कि वो लोग भी वही सिचुएशन में हो हो सकता है बहुत सारे लोग वही सिचुएशन में हो प्लीज समझ रहे हो प्लीज। सेल्स की बात करी थी बीदर यहाँ पर तो नहीं दिख रहा उनको नहीं भाई बता रहा हूँ not that easy sports is not that easy स्ट्रीमिंग में भी बहुत हेट मिलती है बट यहाँ पर ये पूरा सॉन्ग मैंने जो सुना अभी it was completely focused on e sports तो इसीलिए मैंने अपनी स्ट्रीमिंग के बारे में ज़्यादा नहीं बोला। बट या दिखता है हम लोग को, मैं भी हूँ तीन साल से इसी कम्युनिटी में, मैं भी हूँ, घूम ही रहा हूँ यहाँ पर, इनके साथ ही चल रहा हूँ मैं ऊपर ऊपर, तो मुझे पता है कि कितना है तकलीफ। तो I hope कि आप लोगों को समझ में आए एंड आप सब सपोर्ट करो, ना कि अपना ज्ञान दो प्लीज़।
तो हमारी जो नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है वो निकल कर आती है नोवा किंग को लेके। जो नोवा किंग है उन्होंने अपनी स्ट्रीम पे बताया था कि वो हमारे को कॉम्पिटिटिव में खेल रहे हैं, बट उनका नाम जो है वो अभी तक पता नहीं लगा है। बट आज जब उन्होंने एक पोस्ट किया था तो इससे हमारे को कंफर्म हो गया था कि जो global esports की टीम में ge fighting नाम से खेल रहे हैं वो नोवा किंग है। तो उन्होंने एक पोस्ट किया था जिसमें जो ge fighting है उन्होंने वन we four किया था टीम फॉरएवर के अगेंस्ट में, एंड वो वाला पोस्ट का जो स्क्रीनशॉट है वो आप लोगों को दिख रहा होगा, एंड जाके आप लोग वो पोस्ट जरूर चेकआउट कर सकते हैं। आप लोगों को भी पता लग जाएगा जो global esports से ge fighting खेल रहे हैं वो नोवा किंग है। अब देखते हैं वो जीई को ज्वाइन करेंगे या क्या सीन रहता है, जो भी होगा मैं आप लोगों को बता दूंगा। तो हमारी जो नेक्स्ट अपडेट निकल कर आ रही है वो निकल कर आ रही है akshu को लेके। जो akshu है उनसे पूछा गया था कि उन्होंने सी ई एस को ज्वाइन क्यों नहीं करा, तो इस पर उन्होंने क्या बोला वो आप लोग देख सकते हैं।
मैं स्टार्ट सीएस क्यों नहीं खेला? क्योंकि मैं सीएस में नहीं हूँ। पर सीएस ज्वाइन नहीं किया। नाइस what the fuck, मेरे को सीएस ऑफर नहीं आया।
तो हमारी जो नेक्स्ट अपडेट निकल कर आ रही है वो निकल कर आ रही है मेजी को लेके। जो मेजी है उनसे पूछा गया था कि पीएमजीसी में कौन सी इंडियन टीम्स को इनवाइट मिलेगा, तो इस पे उन्होंने बोला था कि कोई चांसेस नहीं है कि पीएमजीसी में कोई इंडियन टीम्स खेलेगी। तो उन्होंने इसका रीज़न भी बताया था, तो वो वाली क्लिप आप लोग देख सकते हैं।
तो हेलो राम, welcome. PMGC में कौन सी इंडियन टीम्स को इनवाइट मिलेगा, एक बार फिर से बता देता हूं, जितना मुझे पता है और जितना न्यूज़ वालों ने मेरे को बताया है, ठीक है, और जितना कुछ कुछ मेजर जो ऑर्गेनाइजेशन है उनका जो कहना है, उनका ये कहना है कि अगर पीएमजीसी में इंडियन टीम्स इनवाइट होती हैं तो उन्हें बाहर जाके खेलना पड़ेगा और वो अभी पॉसिबल नहीं हो सकता, ठीक है। वो तुम्हें भी पता है क्यों नहीं हो सकता। bgmi नया गेम है, पबजी को जस्ट बैन करा था तो उसको खेलने के लिए बाहर जाना पड़ेगा, जो कि वो अलाउड नहीं कर सकते। अभी वो क्यों नहीं अलाउ कर सकते उसके बारे में तुम लोग ज़्यादा मत सोचो। तो ये सारी चीज़ें हैं जो मेरे को पता है, तो इस हिसाब से तो नहीं है। अगर हो गई तो भाई बहुत अच्छी बात है, किसको नहीं पसंद कि इंडिया की टीम पीएमजीसी में जाके खेलेगी, बट uh, मुझे नहीं लगता कि इंडिया में अभी कोई ऐसी टीम है जिसको इनवाइट मिलना चाहिए पीएमजीसी के लिए।
तो हमारी जो नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है वो निकल कर आती है mayavi को लेके। जो mayavi है उनसे पूछा गया था ब्लेजी के बारे में, तो इस पे उन्होंने क्या बोला वो आप लोग देख सकते हैं।
माही ब्लेजी ना बुला लो, बिजी है ना अगर। भाई ब्लेजी अभी पढ़ाई वढ़ाई में है ब्रो, थोड़ा वो उतना एक्टिव नहीं रहता है खेलने में, आएगा वो कस्टम्स में कुछ दिनों बाद। भाई ब्लास्टी को जानते हो?
तो हमारी जो नेक्स्ट अपडेट निकल कर आ रही है वो निकल कर आ रही है वैक्सी को लेके। जो वैक्सी है उनसे पूछा गया था जो gill हैं वो क्यों बेंच हैं, एंड इस पे उन्होंने बताया था अपनी स्ट्रीम पे, तो वो वाली क्लिप आप लोग देख सकते हैं।
वेक्सी भाई gill कब तक बेंच रहेगा, एनी आइडिया? इतना अच्छा प्लेयर पीएमडब्ल्यू टॉप फ्रैगर को ऐसे कौन निकालता है? गाइस देखो, हमने पर्पसली नहीं निकाला उसको, वो अपने साइड से ही अटेंड नहीं कर रहा था मैचेस कोई से भी।
I need a weapon.
तो हमने पर्पजली उसको नहीं हटाया कुछ भी करके, वो खुद ही नहीं आ रहा था मैचेस खेलने टाइम से। कैसे करे स्लॉट बुक कैसे?
एंड बात चल रही है gill की, तो मैं आप लोगों को बता दूं मेरे को gill से रिलेटेड कुछ और लीक्स भी मिली थी। सबसे पहले जो gill है उनकी लाइव स्ट्रीम में जो akshu है उन्होंने लिखा था अनाउंसमेंट का टाइम तो हो गया वैसे। एंड इसके बाद उन्होंने लिखा था s8ul gill, वो आप लोगों को स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा। एंड इसके बाद कुछ क्लिप्स भी मिली थी जो हमारे को लीक्स देती हैं इसी चीज़ से रिलेटेड, तो वो वाली क्लिप्स आप लोग देख सकते हैं।
हेलो gill.
रुक रुक रुक, आवाज नहीं आ रही अभी।
हाँ कैसे आई आवाज? वाइब्रेशन बहुत हो रही है पीछे तेरे।
ना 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 ना।
तीन सौ एम तो फिर मैं भी आ रहा हूँ अपने
हाँ हाँ देख ले। स्कोप चाहिए मेरे को बस, स्कोप।
बस स्कोप वही है, स्कोप का कमी है बस।
लाइफ में भी स्कोप नहीं है बेंचो, जिंदगी में भी स्कोप नहीं है।
लाइफ में है तो स्कोप भाई, soul से ऊपर क्या चाहिए?
नहीं। ना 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 थारा भाई gill.
सारा भाई soul
हे दुमो।
gill अनाउंसमेंट कब तक भाई से पूछो यार, goldy bhai से पूछो।
तो हमारी जो नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है वो निकल कर आती है 420 ओपी को लेके। जो 420 ओपी है उन्होंने अपनी स्ट्रीम पे वो हमारे को थोड़े एंग्री दिखाई दिए थे, क्योंकि जो हाईलाइट चैनल है वो उनकी जो वीडियो है वो बिना क्रेडिट के डाल रहे थे। एंड इसके बाद उनसे बोला गया था कि ओ आर को दोबारा ज्वाइन कर लो, तो इस पर उन्होंने क्या बोला था वो आप लोग देख सकते हैं। उन्होंने भी यही बताया कि जो bgis है वो हमारे को नेक्स्ट ईयर देखने को मिलेगा, तो वो वाली क्लिप आप लोग
अब करेंगे अब करेंगे, क्रेडिट देने का नाम ही नहीं है। जैसे उन्हीं की क्लिप डाल रहे हैं अपने चैनल पे ही। Why don't you try Team OR again? They are also struggling with new player. यार they'll they'll do it. Akash Mishra, there are a few things which happen जो ऑर्ग में होती हैं, जो रूल्स होते हैं, ठीक है। सो उस वजह से I am not trying with them, वरना वो भी चाहते हैं, मैं भी चाहता हूँ साथ में खेले, बट अभी वो चीज़ नहीं हो पाएगी। चिल कर, अरे तेरा भाई फुल चिल है हर्ष। टीम एक्सपर्ट क्यों लीव? किसी ने लीव नहीं लीव नहीं किया ब्रो। ऑर्ग से ऑफर आ गया था तो और ज्वाइन करी हमने। क्या लगता है bgis कब होगा नेक्स्ट ईयर मोस्ट प्रॉब्ली, क्योंकि इस ईयर लग नहीं रहा है देखो, क्योंकि अभी तक कोई अनाउंसमेंट नहीं आई है। कितना ही महीना बचा है, अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी, दो तीन महीने बचे हैं बस, समझ रहे हो।
एंड इसके बाद जो goldy bhai हैं उन्होंने भी अपनी स्ट्रीम पे बताया था कि जो soul के प्लेयर्स हैं वो हमारे को अब रेगुलर खेलते हुए दिखाई देंगे स्ट्रीम पे, क्योंकि आप लोगों को भी पता ही होगा बहुत सारे लोग जो हैं वो यूट्यूब पे रेगुलर स्ट्रीम नहीं कर रहे, तो वो वाली क्लिप आप लोग देख सकते हैं।
डायनामो रियल आईडी से आओ। Missing soul on YouTube, this stream in loco but not sure lots of love भाई द फ्लैंकर। दर्शन भाई कल से आएंगे, कल से रहेगा आएगा, mavi आएगा रेगुलर, कल से रेगुलर आएंगे सब लोग, डोंट वरी।
तो बस गाइज अभी के लिए मेरे पास इतनी न्यूज़ थी। एंड अगर मेरे को कोई और अपडेट मिलती है तो मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो बनाकर दे दूंगा। एंड आज का क्वेश्चन आप लोगों के लिए ये है कि पूरी ई स्पोर्ट्स कम्युनिटी में आप लोगों का इंस्पिरेशन कौन है, एंड उसका रीज़न भी आप लोगों को बताना है। तो बस अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।